मेरे को दो तीन साथ से हाइटस हरने का प्रावलम था खल मेरी सर्जरी हुई सर्जरी के बाद तरग गुमने फिरने लगा तो लिक्वेड और नराम भोजम किया अगोंपिय था किसी कता कोई परिस्ताने में है और अभी मुझे चुटी गया जा रहा मेरी सर्जरी छे मेना पहले हुई थी और आज मैं छे मेना के बाद पोलोप में आया हूँ और सर्जरी से लेकर कर आप तक किसी करकरत कोई परिशानी नहीं हुआ है ना ही दर्द के इसास हुआ है और मेरी दवाई बंध हो चुकी है मेरा नाम प्रदीप लपड़ा है मैं चतिसगर्ड जस्पूर जीला से विलों करता हूँ मेरे को दो-तीन साल से हाइटस हरनेट का प्रावलम था मैंने डप्टर चिरा ठक कर से संपार किया और मैं कालून से मिला और मैंने जांच के बाद मैं घर चला गया जैसे रोटीन चलता है वेंसे ही खाना खाया और रात में स्वयार चुटी स्कंटे के बाद आज मैं इस निक्रोगाने कर आया और इसके बाद आगे बताओं मैं क्या हुता है। जैसे कि मैं पहले पीस इस्टेडी के बार में सला दिया गया था। उसके बाद जांच होने के बाद में अजे ऑप्रेशन के लिए सिजिस्ट किया गया और कल मेरा ऑप्रेशन हो गया। इसके बाद 2-3 घंटे के बाद में घुमने पुने लगा। इसके बाद में नौ बजा सपास नरम भोजन अर्बूत पीने को प्रापिया। कि अबीदे और अभी भी बात रोमाने जाने हो पर रुष्छा पर हां और आज उप्रेसन की घुसरे दिंहें हैं कि आदो कि पर खाने में प्रटकां है मैं नॉर्माल पहले जो ही मैं अपना खाना पी नखा पी रहा हूं कि जो कोई तकलीक नहीं। मेरा सरजरी के बाद दूसरे दिन शुप्ती दे दिया गया था। उसके बाद अभी तीसरे दिन यहां बीजिट के बुड़ाया गया है। इस दीच मेरे को किसी परकात कोई परिसानी नहीं। मैं खाना पिना बढ़ियां से खाया और एक रोदीन बढ़ियां सोया में कोई अकलीक नहीं। और आज यहां पोलोप के आया और यहां सरसंदिन खरके अपना जोगी है सब। अच्छे से पूछे कोई परिसानी नहीं हुए। इसके बाद अभी मैं खरजा आँ। मेरी सरजरी शे महिना पहले हुई थी और आज मैं शे महिना के बाद पोलोप में आया हूं। और सरजरी से लेकर आप तक किसी प्रकार कोई परिशानी नहीं हुआ है ना ही दर्द के एकसास हुआ है। उजे उघ्जेटा नहीं है और मेरी दवायी बंध हुआ। अचित अच्छी तरह से कर रहा हूं। मिले है। अभी आप ऐसी ठीक है। वर सब प्रिशानी नहीं है। झाल